नमस्कार दोस्तों, आज मैं यहाँ पर बात करने जा रहा हूँ ECO SPRIN TABULET की तो मैं यहाँ पर आज दो चीजे कवर करूआँगा ECO SPRIN TABULET का Pregnancy में इस्तिमाल किसलिए किया जाता है उस से क्या-क्या फायदा होता है और दूसरा मैं बात करूँगा Heart Attack में लंबे समय तक EcoSprin Tablet का इस्तिमाल किसली किया जाता है Friends अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो Like and Share करना बिल्कुल मत भूले और अगर चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूले तो चलिए शुरू करते हैं EcoSprin में जो पाया जाता है Molecule उसको बोलते हैं Aspirin इसको N-Acetyl Salicylic Acid भी बोला जाता है और ये मार्केट में 75 mg, 150 mg, 325 mg में Available है अब सबसे पहले हम बात करेंगी कि Pregnancy में इसका इस्तेमाल क्यों किया जाता है कब तक किया जाता है और इसका outcome क्या होता है EcoSprin में जो Molecule पाया जाता है Aspirin उसको Blood Thinner भी बोला जाता है और ये आपकी Body में Blood के Flow को बढ़ाता है यानि गाड़े Blood को पतला करता है अब जो Aspirin होता है उसमें दो तरह की Property पाया जाती है पहली Property होती है Anti-Platelets यानि ये Platelets Plug Formation को बनने से रोकता है और जो दूसरी इसमें Property पाया जाती है वो Anti-Inflammatory Property पाया जाती है तो ये क्या करता है कि नसों में सूजन को भी कम करता है अब जब ये दोनों चीजे कम होती है Plug का Formation नहीं होने पाता यानि इरक्त का ठक्का नहीं जमने पाता है और सूजन नहीं होती नसों में तो इससे क्या होता है कि नसों में जो है खून का प्रवाह यानि Blood Flow जो है वो अच्छा बना रहता है अब ये Pregnancy में क्यों दिया जाता है तो मैं उसका रीजन बता देता हूं कि पहले क्या बहुत सारी लेडी जैसे होती है प्रेगनेंसी में जिनको High BP या फिर High Sugar या फिर और कई सारी बिमारियां होती है उनमें जो खून की नसे होती है उसका जो सबसे अंदर का लेयर होता है एंडो थेलियल उसको बोला जाता है तो वो इन बिमारियों के करण जो है एंडो थेलियर की जो लेयर होती है वो रप्चर हो जाती है यानि कई कई जिगा से तूड जाती है रप्चर नसों के आसपास कोलेस्टरॉल और प्लेटलेट्स के जमने से जो है प्लेक का फॉर्मेशन यानि ठक्के का फॉर्मेशन हो जाता है और जब एक बार ठक्का बढ़ने लगता है तो उसके बाद ब्लड का फ्लो जो है हमपर होता है ब्लड का फ्लो सही से नहीं हो पाता तो इको इस्प्रिंग की जो टैबलेट होती है वो प्लेटलेट्स को कथा नहीं करना देती है, जिसे की जो है ब्लед का फ्लो प्रेगनेंट लेडी में अच्छी तरह से बना रहता है, ब्लड में अगर बेबी में एक प्लेशिंटा होता है, अगर ब्लेड का फ्लो अच्छा नहीं है, ब्लेड में सही से oxygen की supply नहीं है, ब्लेड में सही से nutrients की supply नहीं है, तो उसकी वज़ा से बेबी का growth सही से नहीं हो पाता, तो जब aspirin tablet का इस्तिमाल किया जाता है, तो रक्त में थक्का नहीं बनता है, ब्लेड का flow सही रहता है, और जब ब्लेड का flow सही रहता है, तो जो भी oxygen या nutrients हैं, ब्लेड में वो सही quantity में बच्चे तक पहुशते हैं, प्लेसेंटा से होका, जिससे बेबी का growth भी अच्छा बना रहता है, तो प्रेगनेंसी में इसलिए eco spring tablet का इस्तिमाल किया जाता है, प्रेगनेंसी में eco spring की जो dose दी जाती है, वो low dose दी जाती है, यानि eco spring 75 mg, रात में खाना खाने के बाद एक tablet इसकी दी जाती है, और ये 34 हफते तक दी जाती है, यानि pregnancy जब से start होती है, और लगभग 8 महीना पूरा हो जाता है, तब तक इसको दीआ जाता है, इसके अलावा क कुछ और केसे होते हैं जिसमें यह टैबलेट का इस्तेमाल रेगुलर किया जाता है जैसे रीकरेंट प्रेग्नेंसी लॉस में इसका इस्तेमाल किया जाता है रीकरेंट प्रेग्नेंसी लॉस का मतलब होता है कि किसी लेडी का बच्चा कई बार गिर गया है या उसने अपना बच्चा लॉज्स कर दिया है उसके अलावा प्री टर्म का मतलब होता है कि बच्चा अपने समय से पहले ही पैदा हो गया हो उसके अलावा अगर किसी को किसी का बेबी सही से ग्रोथ नहीं कर रहा है तो उस case में भी जो है EcoSpring Tablet का इस्तेमाल जो है regular किया जाता है Infertility और IVF का जहाँ पर case होता है वहाँ पर भी EcoSpring Tablet का इस्तेमाल regularly किया जाता है अब दूसरे case की बात करते हैं Heart Attack और Strokes तो Heart Attack के Prevention में और Stroke के Prevention में भी EcoSpring Tablet का इस्तेमाल किया जाता है यहाँ पर जो doses होती है वो high dose होती है तो high dose का मतलब होता है 1500 mg से लेके 162 mg per day Heart Attack के case में EcoSpring का रोल क्या होता है बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जिनको बहुत सारी बीमारिया होती है जैसे किसी को high BP की problem है, किसी को high sugar की problem है, किसी को already heart की problem है हलका फुलका blockage है किसी नस में, तो जो same process है जैसे मैंने पहले ही बताया है कि यह एंडो थेलियल जो layer होती है नसों की सबसे अंदर की वो रप्चर हो जाती है इन बीमारियों की वज़े से और रप्चर होने के बाद फिर वहाँ पर cholesterol जमने लगता है, cholesterol पर दिरे-दिरे करके platelets जो है वहाँ पर जमने लगती है platelets जो है जब वहाँ पर जमने लगती है तो plaque का formation कर लेती है और अगर किसी को already heart की heart की बीमारी है कहीं कहीं हलका फुलका blockage है तो वहाँ पर जब यह platelets जो है वह अपना इकठा होने लगती है तो वहाँ पर एक पूरी तरह से नसे ब्लॉक हो जाती है जिससे heart attack हो जाता है किसी को और व्यक्ति जो है heart attack की वज़ा से उसकी death हो जाती है तो इसमें क्योंकि दो property पाई जाती है एक तो property पाई जाती एंटी platelets यानि कोलेस्ट्राल पे यह platelets को जमने नहीं देता है और दूसरा जो है इसमें जो है लोग की problem भी काफिया तक prevent हो जाती है अब जो है एक चीज हम और देखते हैं किसके side effect क्या क्या होते हैं तो इसको जो है इससे इचिंग हो सकती है नौजिया डायरिया की समस्या भी हो सकती है तो इस case में जो है इसमें जो है गैस की गोली भी साथ में दी जाती है जिससे यह सारी चीज़े अवाइट की जा सके जिनको heart attack की problem है जिनको पता है कि मेरे नसों में कहीं कहीं blockage है तो उन लोगों को यह लंबे समय तक चलती है इसको जो है रात में एक tablet खाना खाने के बाद दी जाती है जिससे इसका effect अच्छा बने रहे और इन लोगों में जो है इसका जो duration होता है वो दो साल से लेके 5-5 साल तक का होता है तो एक लंबे duration तक heart की problem में eco spring tablet का इस्तिमाल किया जाता है अब किन ल उसको भी इस tablet का avoid करना चाहिए या डॉक्टर की सलाह पे लेना चाहिए उसके अलावा किसी को severe liver या kidney disease है उसको avoid करना किसी को अगर bleeding disorder है तो उसको aspirin tablet का इस्तिमाल करने से बचना चाहिए अब एक चीज़ मैं और बता दूँ इस चीज़ को लेके बहुत ज़्यादा जो है लोंग भ्रह्म में रहते हैं, aspirin tablet का लोंग इसलिए करते हैं यह blockage को खोल देगा, जी ऐसा बिल्कुल नहीं है aspirin tablet जो है नसो में blockage को खोलता नहीं है बलकि अगर कहीं पर नसो में blockage start हुई है तो इस blockage को बढ़ने नहीं देता है तो यह सारे use होते हैं eco aspirin tablet का pregnancy में और heart attack में तो friends आपको यह जानकारी कैसे लगी comment box में comment करके जरूर बताईएगा आपका बहुत बहुत धन्यवाद